नवरात्रि में किसी भी दिन घर ले आना ये तीन चीज, इतना पैसा आएगा कि करोड़ों में खेलोगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। इस नवरात्रि आप अगर गुरुजी द्वारा बताया गया एक खास उपाय कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपके घर में धन की कभी कमी नहीं रहेगी, क्योंकि गुरुजी का कहना है कि नवरात्रि में किसी भी दिन घर ले आना यह तीन चीज, इतना पैसा आएगा कि करोड़ों में खेलोगे। तो फिर देर किस बात की, आप भी इस नवरात्रि माता रानी को प्रसन्न करने के लिए, उनकी विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए बताई गई यह तीन चीज जरूर लेकर आए, क्योंकि यह तो सभी जानते हैं कि कुछ ऐसी चीज होती है जिन्हें अगर हम किसी खास शुभ मुहूर्त में अपने घर लाते हैं तो उनके प्रभाव से घर में पॉजिटिव एनर्जी पर बढ़ने लगती है। और नवरात्रि में किया गया कोई भी ऐसा कार्य जिससे माता रानी प्रसन्न होती है उसे तो जरूर करना चाहिए। नवरात्रि में माता रानी के नौ रूपों की पूजा की जाती है और इस समय माँ लक्ष्मी की भी विशेष रूप से पूजा अर्चना की जाती है। ऐसे में अगर आप बताई गई चीज अपने घर में लाते हैं तो माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपको मिलेगी और आपके घर से दुख, दरिद्रता, गरीबी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। आपको सुख समृद्धि मिलने लगेगी। इतना धन मिलेगा कि आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। नवरात्रि में कौन सी तीन चीज अपने घर में जरूर लाना चाहिए, इस बारे में फुल इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। नवरात्रि का समय इतना पावन और मंगल होता है कि इस समय आपके द्वारा माता रानी की पूजा आराधना और भक्ति करने से कई गुना ज्यादा लाभ मिलता है। माता रानी आपकी हर मनोकामना पूरी करती है। ऐसे में आप अगर बताई गई कुछ चीज अपने घर में लाकर रखते हैं तो उनके प्रभाव से आपके जीवन से बहुत सारी परेशानियों का अंत हो जाएगा। चलिए जान लेते हैं कि आखिर नवरात्रि में कौन सी ऐसी चीज लाने से आपके घर में धन संपत्ति बढ़ जाएगी, आपको अमीर होने से कोई नहीं रोक सकता। कोई भी बताए और बहनें अगर नवरात्रि में इस उपाय को करती है तो उनके जीवन में धन धान्य की कभी कमी नहीं रहेगी। किसी भी अच्छे काम की शुरुआत करने से पहले माता रानी का नाम जरूर लेना चाहिए। तो भला नवरात्रि में अगर आप कोई शुभ काम करेंगे तो माता रानी आपके ऊपर कृपा क्यों नहीं करेंगी। बताई गई चीजों को अगर आप नवरात्रि में खरीद कर अपने घर लाते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में चमत्कारी रूप से परिवर्तन होगा। सबसे पहले आप नवरात्रि में तोते का एक चित्र खरीद कर जरूर लाए, क्योंकि तोता बेहद शुभ माना जाता है और इसकी उम्र बहुत लंबी होती है, इसलिए तोता का चित्र घर में लगाने से घर के सभी सदस्यों की उम्र बढ़ती है, स्वास्थ्य उत्तम रहता है और अगर घर के बच्चों का मन पढ़ाई लिखाई में नहीं लगता है, उन्हें लगातार असफलता मिलती है, तो तोते का चित्र घर में लगाने से उनके जीवन में सफलता मिलने लगेगी। पढ़ाई लिखाई में उनका मन लगने लगेगा। वास्तुशास्त्र में तोते को बेहद उत्तम पक्षी कहा गया है और जिस जगह पर तोता का चित्र होता है वहां दुख दरिद्रता कभी नहीं आती। दूसरी चीज, नवरात्रि में आप मां दुर्गा की प्रतिमा जरूर खरीद कर लाएं। मां दुर्गा की प्रतिमा घर में लाने से आपके घर में मौजूद नेगेटिव एनर्जी दूर होगी और माता रानी की कृपा से आपका सब कुछ बढ़िया होने लगेगा। मां दुर्गा की प्रतिमा खरीद कर लाएं और उनकी 9 दिनों तक पूजा अर्चना करें, आरती करें। ऐसा करने से आपके जीवन में सुख समृद्धि आएगी। इसके अलावा आप नवरात्रि में माता रानी के चरण चिन्ह जरूर खरीद कर लाए, लेकिन ध्यान रहे आप माता रानी के चरण चिन्ह जमीन पर ना लगाए, क्योंकि उसे जमीन पर लगाने से घर के सदस्यों का पैर उनके ऊपर पड़ेगा और यह शुभ नहीं होता। आप माता रानी के चरण चिन्ह अपने घर की पूजा स्थान पर लगाएं तो ज्यादा शुभ होगा। नवरात्रि में आप माता रानी के लिए लाल, पीली, गुलाबी चुनरी जरूर खरीद कर लाएं। ये रंग सकारात्मक ऊर्जा का प्रतीक माने जाते हैं। नवरात्रि में माता रानी को लाल, पीली या गुलाबी चुनरी चढ़ाने से माता रानी अत्यंत प्रसन्न होती है, अपने भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूरी करती है। इसके साथ ही आपके घर से कलह और क्लेश दूर होता है। सबसे जरूरी चीज, आप नवरात्रि में मां दुर्गा का बीज यंत्र खरीद कर जरूर लाएं। इस एक यंत्र में मां दुर्गा, मां काली, मां लक्ष्मी, मां सरस्वती सभी का वास होता है। नवरात्रि में अगर आप यह यंत्र खरीद कर लाते हैं तो आपके जीवन में धन की कभी कमी नहीं रहेगी। इसके साथ ही आपके व्यापार, नौकरी या किसी भी कार्य में भरपूर सफलता मिलेगी। इस यंत्र को घर में रखने से घर की सारी नेगेटिव एनर्जी दूर होती है। शारदीय नवरात्रि के समय आप लाल चंदन की माला जरूर खरीद कर लाए, क्योंकि लाल चंदन की माला से माता रानी के मंत्रों का जाप करने से माता रानी जल्दी प्रसन्न होती है और उनकी कृपा बरसती है। माता रानी के आशीर्वाद से व्यक्ति के जीवन के सभी दुखों और तकलीफों का अंत होता है, जीवन में खुशियां आती है, धन संबंधित समस्याएं समाप्त होती है, सुख समृद्धि बढ़ती है। इतना धन मिलता है कि व्यक्ति को कभी पीछे मुड़कर नहीं देखना पड़ता। नवरात्रि में आप माता रानी के नाम से लाल रंग का ध्वज या पताका जरूर खरीद कर लाएं। इसे आप नवरात्रि के पहले ही दिन खरीद कर लाएं और माता रानी के चरणों में रख दे। फिर नवमी के दिन पूजा अर्चना आरती करने के बाद इस पताका को ले जाकर आप अपने घर की छत पर उत्तर पूर्व दिशा में लगा दें। ऐसा करने से व्यक्ति की हर मनोकामना जरूर पूरी होती है।
नवरात्रि के समय आप अपने घर में कोई भी एक शुभ पौधा जरूर लगाए। तुलसी, शमी ऐसा कोई भी एक पौधा अगर आप अपने हाथ से अपने घर में लगाते हैं तो माता रानी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। नवरात्रि में तुलसी का पौधा लगाने से आपके घर में सुख समृद्धि बढ़ती है। तुलसी का पौधा माँ लक्ष्मी का प्रिय पौधा है, इसलिए तुलसी के पौधे को लगाकर आप प्रतिदिन शाम के समय वहां दीपक जलाए तो आप देखेंगे कि माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर बनने लगेगी, क्योंकि माता रानी को हरियाली बेहद प्रिय है और माता रानी के 9 दिनों के अंदर अगर आप अपने हाथों से हरा पेड़ लगाते हैं तो यह आपके जीवन को भी हरा भरा रखेगा और आपके जीवन की सारी दुख तकलीफें खत्म हो जाएंगी। बताई गई चीजों को अगर आप नवरात्रि के समय खरीदते हैं तो आप देखेंगे कि आपके जीवन में पॉजिटिव एनर्जी बढ़ने लगेगी। आपके द्वारा किए गए हर एक कार्य में आपको सफलता मिलने लगेगी। घर के सभी सदस्यों के जीवन में सुख शांति आएगी, सारी विघ्न बाधा दूर हो जाएगी। नवरात्रि में किसी भी दिन घर ले आना ये तीन चीज, इतना पैसा आएगा कि करोड़ों में खेलोगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। इस नवरात्रि आप अगर गुरुजी द्वारा बताया गया एक खास उपाय कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपके घर में धन की कभी कमी नहीं रहेगी, क्योंकि गुरुजी का कहना है कि नवरात्रि में किसी भी दिन घर ले आना यह तीन चीज, इतना पैसा आएगा कि करोड़ों में खेलोगे। तो फिर देर किस बात की, आप भी इस नवरात्रि माता रानी को प्रसन्न करने के लिए, उनकी विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए बताई गई यह तीन चीज जरूर लेकर आए, क्योंकि यह तो सभी जानते हैं कि कुछ ऐसी चीज होती है जिन्हें अगर हम किसी खास शुभ मुहूर्त में अपने घर लाते हैं तो उनके प्रभाव से घर में पॉजिटिव एनर्जी पर बढ़ने लगती है। और नवरात्रि में किया गया कोई भी ऐसा कार्य जिससे माता रानी प्रसन्न होती है उसे तो जरूर करना चाहिए। नवरात्रि में माता रानी के 9 रूपों की पूजा की जाती है और इस समय माँ लक्ष्मी की भी विशेष रूप से पूजा अर्चना की जाती है। ऐसे में अगर आप बताई गई चीज अपने घर में लाते हैं तो माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपको मिलेगी और आपके घर से दुख, दरिद्रता, गरीबी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। आपको सुख समृद्धि मिलने लगेगी। इतना धन मिलेगा कि आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। नवरात्रि में कौन सी तीन चीज अपने घर में जरूर लाना चाहिए, इस बारे में फुल इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। नवरात्रि का समय इतना पावन और मंगल होता है कि इस समय आपके द्वारा माता रानी की पूजा, आराधना और भक्ति करने से कई गुना ज्यादा लाभ मिलता है। माता रानी आपकी हर मनोकामना पूरी करती है।
ऐसे में आप अगर बताई गई कुछ चीज अपने घर में लाकर रखते हैं तो उनके प्रभाव से आपके जीवन से बहुत सारी परेशानियों का अंत हो जाएगा। चलिए जान लेते हैं कि आखिर नवरात्रि में कौन सी ऐसी चीज लाने से आपके घर में धन संपत्ति बढ़ जाएगी। आपको अमीर होने से कोई नहीं रोक सकता, कोई भी बताए। और बहनें अगर नवरात्रि में इस उपाय को करती है तो उनके जीवन में धन धान्य की कभी कमी नहीं रहेगी। किसी भी अच्छे काम की शुरुआत करने से पहले माता रानी का नाम जरूर लेना चाहिए। तो भला नवरात्रि में अगर आप कोई शुभ काम करेंगे तो माता रानी आपके ऊपर कृपा क्यों नहीं करेंगी। बताई गई चीजों को अगर आप नवरात्रि में खरीद कर अपने घर लाते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में चमत्कारी रूप से परिवर्तन होगा। सबसे पहले आप नवरात्रि में तोते का एक चित्र खरीद कर जरूर लाए, क्योंकि तोता बेहद शुभ माना जाता है और इसकी उम्र बहुत लंबी होती है, इसलिए तोता का चित्र घर में लगाने से घर के सभी सदस्यों की उम्र बढ़ती है, स्वास्थ्य उत्तम रहता है। और अगर घर के बच्चों का मन पढ़ाई लिखाई में नहीं लगता है, उन्हें लगातार असफलता मिलती है, तो तोते का चित्र घर में लगाने से उनके जीवन में सफलता मिलने लगेगी। पढ़ाई लिखाई में उनका मन लगने लगेगा। वास्तुशास्त्र में तोते को बेहद उत्तम पक्षी कहा गया है और जिस जगह पर तोता का चित्र होता है वहां दुख दरिद्रता कभी नहीं आती। दूसरी चीज, नवरात्रि में आप मां दुर्गा की प्रतिमा जरूर खरीद कर लाएं। मां दुर्गा की प्रतिमा घर में लाने से आपके घर में मौजूद नेगेटिव एनर्जी दूर होगी और माता रानी की कृपा से आपका सब कुछ बढ़िया होने लगेगा। मां दुर्गा की प्रतिमा खरीद कर लाएं और उनकी 9 दिनों तक पूजा अर्चना करें, आरती करें। ऐसा करने से आपके जीवन में सुख समृद्धि आएगी। इसके अलावा आप नवरात्रि में माता रानी के चरण चिन्ह जरूर खरीद कर लाए, लेकिन ध्यान रहे आप माता रानी के चरण चिन्ह जमीन पर ना लगाए, क्योंकि उसे जमीन पर लगाने से घर के सदस्यों का पैर उनके ऊपर पड़ेगा और यह शुभ नहीं होता। आप माता रानी के चरण चिन्ह अपने घर की पूजा स्थान पर लगाएं तो ज्यादा शुभ होगा। नवरात्रि में आप माता रानी के लिए लाल, पीली, गुलाबी चुनरी जरूर खरीद कर लाएं। ये रंग सकारात्मक ऊर्जा का प्रतीक माने जाते हैं। नवरात्रि में माता रानी को लाल, पीली या गुलाबी चुनरी चढ़ाने से माता रानी अत्यंत प्रसन्न होती है, अपने भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूरी करती है। इसके साथ ही आपके घर से कलह और क्लेश दूर होता है।
सबसे जरूरी चीज, आप नवरात्रि में माँ दुर्गा का बीज यंत्र खरीद कर जरूर लाएं। इस एक यंत्र में माँ दुर्गा, माँ काली, माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती सभी का वास होता है। नवरात्रि में अगर आप यह यंत्र खरीद कर लाते हैं तो आपके जीवन में धन की कभी कमी नहीं रहेगी। इसके साथ ही आपके व्यापार, नौकरी या किसी भी कार्य में भरपूर सफलता मिलेगी। इस यंत्र को घर में रखने से घर की सारी नेगेटिव एनर्जी दूर होती है। शारदीय नवरात्रि के समय आप लाल चंदन की माला जरूर खरीद कर लाए, क्योंकि लाल चंदन की माला से माता रानी के मंत्रों का जाप करने से माता रानी जल्दी प्रसन्न होती है और उनकी कृपा बरसती है। माता रानी के आशीर्वाद से व्यक्ति के जीवन के सभी दुखों और तकलीफों का अंत होता है। जीवन में खुशियां आती है, धन संबंधित समस्याएं समाप्त होती है, सुख समृद्धि बढ़ती है। इतना धन मिलता है कि व्यक्ति को कभी पीछे मुड़कर नहीं देखना पड़ता। नवरात्रि में आप माता रानी के नाम से लाल रंग का ध्वज या पताका जरूर खरीद कर लाएं। इसे आप नवरात्रि के पहले ही दिन खरीद कर लाएं और माता रानी के चरणों में रख दे। फिर नवमी के दिन पूजा अर्चना आरती करने के बाद इस पताका को ले जाकर आप अपने घर की छत पर उत्तर पूर्व दिशा में लगा दें। ऐसा करने से व्यक्ति की हर मनोकामना जरूर पूरी होती है। नवरात्रि के समय आप अपने घर में कोई भी एक शुभ पौधा जरूर लगाएं। तुलसी, शमी, ऐसा कोई भी एक पौधा अगर आप अपने हाथ से अपने घर में लगाते हैं तो माता रानी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। नवरात्रि में तुलसी का पौधा लगाने से आपके घर में सुख समृद्धि बढ़ती है। तुलसी का पौधा माँ लक्ष्मी का प्रिय पौधा है, इसलिए तुलसी के पौधे को लगाकर आप प्रतिदिन शाम के समय वहां दीपक जलाएं तो आप देखेंगे कि माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर बनने लगेगी। क्योंकि माता रानी को हरियाली बेहद प्रिय है और माता रानी के 9 दिनों के अंदर अगर आप अपने हाथों से हरा पेड़ लगाते हैं तो यह आपके जीवन को भी हरा भरा रखेगा और आपके जीवन की सारी दुख तकलीफें खत्म हो जाएंगी। बताई गई चीजों को अगर आप नवरात्रि के समय खरीदते हैं तो आप देखेंगे कि आपके जीवन में पॉजिटिव एनर्जी बढ़ने लगेगी। आपके द्वारा किए गए हर एक कार्य में आपको सफलता मिलने लगेगी। घर के सभी सदस्यों के जीवन में सुख शांति आएगी, सारी विघ्न बाधा दूर हो जाएगी। नवरात्रि में किसी भी दिन घर ले आना ये 3 चीज, इतना पैसा आएगा कि करोड़ों में खेलोगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं दोस्तों।
नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। इस नवरात्रि आप अगर गुरुजी द्वारा बताया गया एक खास उपाय कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपके घर में धन की कभी कमी नहीं रहेगी, क्योंकि गुरुजी का कहना है कि नवरात्रि में किसी भी दिन घर ले आना यह तीन चीज इतना पैसा आएगा कि करोड़ों में खेलोगे। तो फिर देर किस बात की, आप भी इस नवरात्रि माता रानी को प्रसन्न करने के लिए, उनकी विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए बताई गई यह तीन चीज जरूर लेकर आए, क्योंकि यह तो सभी जानते हैं कि कुछ ऐसी चीज होती है जिन्हें अगर हम किसी खास शुभ मुहूर्त में अपने घर लाते हैं तो उनके प्रभाव से घर में पॉजिटिव एनर्जी पर बढ़ने लगती है। और नवरात्रि में किया गया कोई भी ऐसा कार्य जिससे माता रानी प्रसन्न होती है उसे तो जरूर करना चाहिए। नवरात्रि में माता रानी के नौ रूपों की पूजा की जाती है और इस समय माँ लक्ष्मी की भी विशेष रूप से पूजा अर्चना की जाती है। ऐसे में अगर आप बताई गई चीज अपने घर में लाते हैं तो माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपको मिलेगी और आपके घर से दुख, दरिद्रता, गरीबी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। आपको सुख समृद्धि मिलने लगेगी। इतना धन मिलेगा कि आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। नवरात्रि में कौन सी तीन चीज अपने घर में जरूर लाना चाहिए, इस बारे में फुल इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। नवरात्रि का समय इतना पावन और मंगल होता है कि इस समय आपके द्वारा माता रानी की पूजा आराधना और भक्ति करने से कई गुना ज्यादा लाभ मिलता है। माता रानी आपकी हर मनोकामना पूरी करती है। ऐसे में आप अगर बताई गई कुछ चीज अपने घर में लाकर रखते हैं तो उनके प्रभाव से आपके जीवन से बहुत सारी परेशानियों का अंत हो जाएगा। चलिए जान लेते हैं कि आखिर नवरात्रि में कौन सी ऐसी चीज लाने से आपके घर में धन संपत्ति बढ़ जाएगी, आपको अमीर होने से कोई नहीं रोक सकता। कोई भी बताए और बहनें अगर नवरात्रि में इस उपाय को करती है तो उनके जीवन में धन धान्य की कभी कमी नहीं रहेगी। किसी भी अच्छे काम की शुरुआत करने से पहले माता रानी का नाम जरूर लेना चाहिए। तो भला नवरात्रि में अगर आप कोई शुभ काम करेंगे तो माता रानी आपके ऊपर कृपा क्यों नहीं करेंगी। बताई गई चीजों को अगर आप नवरात्रि में खरीद कर अपने घर लाते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में चमत्कारी रूप से परिवर्तन होगा। सबसे पहले आप नवरात्रि में तोते का एक चित्र खरीद कर जरूर लाए, क्योंकि तोता बेहद शुभ माना जाता है और इसकी उम्र बहुत लंबी होती है, इसलिए तोता का चित्र घर में लगाने से घर के सभी सदस्यों की उम्र बढ़ती है, स्वास्थ्य उत्तम रहता है और अगर घर के बच्चों का मन पढ़ाई लिखाई में नहीं लगता है, उन्हें लगातार असफलता मिलती है, तो तोते का चित्र घर में लगाने से उनके जीवन में सफलता मिलने लगेगी, पढ़ाई लिखाई में उनका मन लगने लगेगा। वास्तुशास्त्र में तोते को बेहद उत्तम पक्षी कहा गया है और जिस जगह पर तोता का चित्र होता है वहां दुख दरिद्रता कभी नहीं आती। दूसरी चीज, नवरात्रि में आप मां दुर्गा की प्रतिमा जरूर खरीद कर लाएं। मां दुर्गा की प्रतिमा घर में लाने से आपके घर में मौजूद नेगेटिव एनर्जी दूर होगी और माता रानी की कृपा से आपका सब कुछ बढ़िया होने लगेगा। मां दुर्गा की प्रतिमा खरीद कर लाएं और उनकी 9 दिनों तक पूजा अर्चना करें, आरती करें। ऐसा करने से आपके जीवन में सुख समृद्धि आएगी। इसके अलावा आप नवरात्रि में माता रानी के चरण चिन्ह जरूर खरीद कर लाए, लेकिन ध्यान रहे आप माता रानी के चरण चिन्ह जमीन पर ना लगाए, क्योंकि उसे जमीन पर लगाने से घर के सदस्यों का पैर उनके ऊपर पड़ेगा और यह शुभ नहीं होता। आप माता रानी के चरण चिन्ह अपने घर की पूजा स्थान पर लगाएं तो ज्यादा शुभ होगा। नवरात्रि में आप माता रानी के लिए लाल, पीली, गुलाबी चुनरी जरूर खरीद कर लाएं। ये रंग सकारात्मक ऊर्जा का प्रतीक माने जाते हैं। नवरात्रि में माता रानी को लाल, पीली या गुलाबी चुनरी चढ़ाने से माता रानी अत्यंत प्रसन्न होती है, अपने भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूरी करती है। इसके साथ ही आपके घर से कलह और क्लेश दूर होता है। सबसे जरूरी चीज, आप नवरात्रि में मां दुर्गा का बीज यंत्र खरीद कर जरूर लाएं। इस एक यंत्र में मां दुर्गा, मां काली, मां लक्ष्मी, मां सरस्वती सभी का वास होता है। नवरात्रि में अगर आप यह यंत्र खरीद कर लाते हैं तो आपके जीवन में धन की कभी कमी नहीं रहेगी। इसके साथ ही आपके व्यापार, नौकरी या किसी भी कार्य में भरपूर सफलता मिलेगी। इस यंत्र को घर में रखने से घर की सारी नेगेटिव एनर्जी दूर होती है। शारदीय नवरात्रि के समय आप लाल चंदन की माला जरूर खरीद कर लाए, क्योंकि लाल चंदन की माला से माता रानी के मंत्रों का जाप करने से माता रानी जल्दी प्रसन्न होती है और उनकी कृपा बरसती है। माता रानी के आशीर्वाद से व्यक्ति के जीवन के सभी दुखों और तकलीफों का अंत होता है, जीवन में खुशियां आती है, धन संबंधित समस्याएं समाप्त होती है, सुख समृद्धि बढ़ती है। इतना धन मिलता है कि व्यक्ति को कभी पीछे मुड़कर नहीं देखना पड़ता। नवरात्रि में आप माता रानी के नाम से लाल रंग का ध्वज या पताका जरूर खरीद कर लाएं। इसे आप नवरात्रि के पहले ही दिन खरीद कर लाएं और माता रानी के चरणों में रख दे। फिर नवमी के दिन पूजा अर्चना आरती करने के बाद इस पताका को ले जाकर आप अपने घर की छत पर उत्तर पूर्व दिशा में लगा दें। ऐसा करने से व्यक्ति की हर मनोकामना जरूर पूरी होती है। नवरात्रि के समय आप अपने घर में कोई भी एक शुभ पौधा जरूर लगाए। तुलसी, शमी, ऐसा कोई भी एक पौधा अगर आप अपने हाथ से अपने घर में लगाते हैं तो माता रानी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। नवरात्रि में तुलसी का पौधा लगाने से आपके घर में सुख समृद्धि बढ़ती है। तुलसी का पौधा माँ लक्ष्मी का प्रिय पौधा है, इसलिए तुलसी के पौधे को लगाकर आप प्रतिदिन शाम के समय वहां दीपक जलाए तो आप देखेंगे कि माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर बनने लगेगी, क्योंकि माता रानी को हरियाली बेहद प्रिय है। और माता रानी के 9 दिनों के अंदर अगर आप अपने हाथों से हरा पेड़ लगाते हैं तो यह आपके जीवन को भी हरा भरा रखेगा और आपके जीवन की सारी दुख तकलीफें खत्म हो जाएंगी। बताई गई चीजों को अगर आप नवरात्रि के समय खरीदते हैं तो आप देखेंगे कि आपके जीवन में पॉजिटिव एनर्जी बढ़ने लगेगी। आपके द्वारा किए गए हर एक कार्य में आपको सफलता मिलने लगेगी। घर के सभी सदस्यों के जीवन में सुख शांति आएगी, सारी विघ्न बाधा दूर हो जाएगी। नवरात्रि में किसी भी दिन घर ले आना ये तीन चीज, इतना पैसा आएगा कि करोड़ों में खेलोगे। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको गुरु जी की कृपा प्राप्त होती रहे।